विवेक पांडे साब है समाचवादी पांठी के प्रवक्ता बहुत स्वागत है सर आपका इस वक्त अश्रम्शी आजाद साब भी हमारे साथ जुड़े हुए है वीडियो पी से प्रवक्ता है आप आपका भी बहुत स्वागत है सर देखे पांच एक्सप्रेसवे वाला यूपी और अब बुंदेलखन एक्सप्रेसवे की कल सौगात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देने जा रहे हैं क्या ये योगी सरकार में मुम्केन है सब आजाद सब जे देखे जब से योगी स 2.0 सरकार बनी है ये पहली सरकार बनी थी उस वक्ति केंजर सरकार और उतरपरदेश की सरकार ने उतरपरदेश को नया आयाम देने की जो मिल्यम छुड़ी थी तो उसमें आपने देखा कि इसके पहले जो पुरवांचने स्प्रेस वे हुआ और उसके बाद ये कुछी दिनों के बाद जिसके समय सीमा रखी गए थी कि कम से कम 36 महीनों में ये पुल बन कर तो ये 36 महीने में हाईवे बन कर तयार होगा लेकिन आप देखें कि रेकार्ड सम किया गया है राम जन्मानस के लिए पूरा इंतजाम किया गया है 200 चाचट चोटे पुल और साथ जो है बड़े क्या करते हैं कि रेंप को बनाए गया है वहाँ पर छे टोल प्लाजा बनाए गया है तो इस तरीके से इसको इसना खुपसूरत बनाएगे कि आप जब इस पर स चुकी है और सबसे बड़ी बात यह कि यह बिल्कुल नीट एंड क्लीन इसका निर्माड़ किया गया इसमें किसी भी परकार की कोई भी दलाली या कोई भी ऐसा वैसा काम नहीं होगी जिससे पहला जो हुआ था ताज एक्सप्रेस वे में लोग कहते हैं कि वहां पर धानली पल यह दिन जो है स्वर्णिम अच्छरों में लिखा जयागा कि एक और विकास के लिखा जाएगा दो बड़ी बाते आपने कही कि जिस तरह पहले घुटाला हुआ ताज एक्सप्रेस में इस तरह तस्वीर यहां पर नहीं दिखेगी नीट एंड क्लीन इसको तयार किया ग